संख्याओं और अक्षरों से बने पैटर्ण Number and Alphabet Patterns आज हम कुछ ऐसे पैटर्ण के बारे में सीखेंगे जो संख्याओं और अक्षरों दोनों से मिलकर बनते हैं और इन पैटर्ण को बनाने का कोई ठोस नियम नहीं होता हम खुद अपने नियम बना कर भी पैटर्ण बना सकते हैं अरे भोलू रास्ते पर अपनी मोटर साइकल रोक कर हौन क्यों बजा रहा है भोलू तुमारी नई मोटर साइकल आ गई यह तो बहुत संदर है तुम अपने आप चला कर आए हाँ पहली बार मैं किसी और को थोड़ी न चलाने देता यह तुमारी मोटर साइकल पर क्या लिखा है मेरी गाड़ी का रेजिस्ट्रेशन नंबर है वह क्या होता है चलो मैं तुम्हें बताता हूँ यह है भोलू की मोटर साइकल की पंजी करन संख्या माने रेजिस्ट्रेशन नंबर इससे क्या होता है यह हर गाड़ी की अपनी विशेश पहचान होती है इसे लाइसेंस प्लेट भी कहते हैं देखने में यह एक पैटर्न जैसा लगता है हाँ, रेजिस्ट्रेशन नंबर का यह नियम है कि पहले इसमें अल्फबेक्स होते हैं और बाद में नंबर मेरी गाड़ी का पंजी करन नंबर है MHP 3806 मेरे पिताजी की मोटर साइकल का नंबर है एक बीसी दो दो तीन चार अच्छा, तो अब समझी, चलो सब कॉलिच चलते हैं क्या तुम और कोई पैटर्न बनाना जानते हो जिसमें नंबर और अल्फबेट दोनों हो अरे तुम नंबर और अल्फबेट दोनों के साथ कोड भी लिख सकते हो वह कैसे अगर तुम्हें किसी को गुप्त मेसेज भेजना हो तो इसका इस्तमाल कर सकते हो और तुम कोई भी नियम अनुसार अपना कोड बना सकते हो जैसे? यह देखो, मैंने हर दूसरे अल्फबेट को उसका स्थान्य नंबर दिया है अब तुम कुछ बोलो क्यों? मैं उसको कोड में लिखूंगा I am very happy today तो यह लो यह क्या है? जो तुमने बोला, उसको मैंने कोड में लिखा है जैसे कि तुम देख सकते हो आई, ए और एम को कोई नंबर नहीं दिया गया वो वैसे ही लिखे जाएंगे फिर अगला शब्द वैली में मैंने वी को बाइस इ को ई आर को अठारा और वाई को वाई लिखा है फिर हापी को आठ ए सोला सोला वाई में बदला है और तुडे को बीस ओग चार एक वाई में बदला है अरे वाह बहुत खूब अब तुम कुछ बोलो उससे मैं कोड में लिखूंगा I love maths बच्चों तुम विडियो को रोक कर यह कोड बना सकते हो ये लो मेरा कोड बोलो तो ये क्या है I love maths एकदम सही तो बच्चों आज हमने कुछ ऐसे पैटर्स के बारे में सीखा जो संख्याओं और अक्षरों दोनों से मिलकर बनते हैं और इन पैटर्स को बनाने का कोई ठोस नियम नहीं होता हम खुद अपने नियम बना कर भी पैटर्स बना सकते हैं